उजेन के दिवास रोड पर अलसुब एक कार सवार अपना नियंतरन खो बैठा और रोड पर लगे डिवाइडर से जाटक राया जुसके बाद गारी पलिटी खा गई और कार सवार गंभी रूप से घायल हो गया फिलाल खायल ने देजेन को नीजी अस्पताल में भरती कराया गया है सलसलाई थाना शेतर के बुर्ड लाए नाले पर देर रात आदे घंटे के लिए उफान पर आए नाले के पुल से दो यूवक पानी में बाइक सहीत बह गए दोनों यूवकों के शर्व पुलीस ने बरामत कर पंच नाम बना लिया है वहीं दोनों यूवक इस्थानी निवासी बताय जा रहे है ब्राइविंग करते समय मुबाइल फोन पर बात करना कितना खतरनाक साबित हो सकता है यह CCTV फुटेज देख कर समझ आ सकता है दरसल उजेन में आज सुबह करीब 10 बजे की लगभग ताटा माजा कार पर सवार होकर नितेश जेन अपने घर की ओर आ रहा था जुरान मुंगी चुराय पर निदेशी कार अनियंत्रित होकर डिवाइडर से जा टकराई और कार पैठी खा गई कार के टकराता ही आसपास खड़े लोग कार सवार को बचाने के लिए दोड़े और आम लोगों ने घाल नितेश को कार से बहा निकाल कर नीजी अस्पताल में भरती कराया इधर पुलीस के नुसार संभवितह नितेश मुबाइल पर बात कर रहा था और इसी के चलते यह दुरगटना हुई है फिला नितेश का इलाज नीजी अस्पताल में चल रहा है उजेन से वीजेंद रादव की रिपोर्ट सबसे पहले हमारी निउस प्राप्त करें सबस्टर नितेश के चलतेश के लिए प्राप्त करें